देखिए, आज के बैग बनाने के लिए हमने एक कॉटन का फैब्रिक लिया है 35 इंचेस बाय 15 इंचेस का। ये 35 इंचेस की साइड है, इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए, यहाँ से हमने फोल्ड किया, इसके बाद यहाँ से भी हमने एक फोल्ड किया, ऐसे। ऐसा फोल्ड होने के बाद ये हमने जो फोल्ड की हुई साइड ऐसे रखी है और ये ओपन साइड है, ये ओपन साइड है, ये फोल्ड साइड यहाँ हम मार्क करेंगे जो ओपन साइड है। देखिए, यहाँ से हमने थ्री इंच का मार्क किया, यहाँ से थ्री इंच का और यहाँ से यहाँ तक छः इंच का मार्क किया है और एक यहाँ राउंड शेप दिया है। ये बॉक्स बनाकर बीच में राउंड शेप दिया। यहाँ से यहाँ से यहाँ एक इंच, यहाँ से यहाँ एक इंच और यहाँ से यहाँ सात इंच एक बॉक्स बनाया और यहाँ ऐसे राउंड शेप दिया। और जैसे हमने ये शेप दिया है इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। देखिए, ऐसे हमने कटिंग किया और ये कटिंग होने के बाद ये ऐसे शेप बनेगा इस तरह से। देखिए, ऐसे हमने डबल फोल्ड किया है और इसके ऊपर हमने प्रेस किया है, एक साइड में किया किया है, ऐसा ही प्रेस हम दूसरी साइड में करेंगे। देखिए, ऐसे हमने प्रेस किया, ऐसा ही प्रेस हम इसे साइड में करेंगे। दो फोल्ड किए और यहाँ से हम सिलाई करेंगे। देखिए, ऐसे हमने सिलाई की, ऐसे प्रेस करके इस उसके ऊपर हम सिलाई करेंगे तो सुंदर सी सिलाई आ जाती है। ये जो पीस एक कटिंग किया था इसका भी हम यूज़ करेंगे। यहाँ से 2.5 इंचेस का मार्क करेंगे और यहाँ से 4 इंचेस। ये फोल्ड साइड है, कटिंग किया तो ये दो पीसेस बनेंगे ऐसे। ये पाँच इंच बाय चार इंच के ये दो पीसेस बने हैं। दोनों की सीधी साइड एक के ऊपर एक रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की, इतनी स्पेस छोड़ी है। कॉर्नर्स के ऊपर हम कटिंग करेंगे और यहाँ से सीधी साइड करेंगे। ऐसे दोनों साइड से फोल्ड करते हैं तो सीधी साइड करने के बाद सिलाई अच्छे से आती है। ये ओपन साइड है, इसके ऊपर हम पहले टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ टॉप स्टिच किया और ये एक साइड के ऊपर हम सेंटर का मार्क करेंगे। देखिए यहाँ यहाँ पर भी हम सेंटर का मार्क करेंगे और ये हम यहाँ रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद ये पॉकेट बनेगा। इसके बाद ये सीधी साइड लेंगे और कॉर्नर पर हम सिलाई करेंगे दोनों साइड में, यहाँ से यहाँ तक। ये सिलाई की, यहाँ आप देख सकते हैं हमने कॉर्नर पर सिलाई की। चाहे तो सिलाई के बाहर का एक्स्ट्रा फैब्रिक आप कट कर सकते हैं। इसके बाद हम उल्टी साइड करेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और ये ऊपर की साइड जोड़ेंगे दोनों साइड में। यह आप देख सकते हैं हमने इतनी अंदर से सिलाई की। ये होने के बाद यहाँ पर भी हमने सिलाई की है। ये होने के बाद हम यहाँ से फोल्ड करेंगे ऐसे और ये फोल्ड हम नीचे तक लेंगे और ऐसा ही फोल्ड हम यहाँ करेंगे। ऐसे फोल्ड किया और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए नीचे की साइड में हमने सिलाई की, इसके बाद यहाँ से सीधी साइड करते हैं। सीधी साइड करने के बाद ये फोल्ड हम ऐसे करेंगे, या आप चाहे तो ये सिलाई दोनों साइड में कर सकते हैं ऐसे, या तो एक साइड में। ऐसे फोल्ड किया, इसके ऊपर प्रेस करेंगे और ऐसा ही फोल्ड हम दूसरी साइड में करते हैं। ये होने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे। ये सिलाई दोनों साइड में भी रख सकते हैं ऐसे।
और यहाँ से फोल्ड करेंगे और ये सिलाई के एक साइड में डेढ़ या दो इंच के ऊपर सिलाई करेंगे, यहाँ से डेढ़ या दो इंच। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक हमने सिलाई की दोनों साइड में। ये होने के बाद हम फोल्ड करेंगे। ये पॉकेट नीचे की साइड में रखा, हैंडल नीचे रखें, यहाँ से एक फोल्ड, ये जो पॉकेट है वहाँ तक हम फोल्ड करेंगे। ये होने के बाद हम ये साइड एक फोल्ड और ये पॉकेट के अंदर ये दूसरी साइड हम डालेंगे। तो ये सुंदर सी shopping बॅग हमारी तैयार हो गई।